नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हो BN24 और मैं हूं आपके साथ दीपक पोपड़ा। आज हम आपको कुंभ पर्व में आदि शंकराचार्य जी का क्या योगदान रहा है उसके बारे में बात करेंगे। कुंभ पर्व में भगवान आदि शंकराचार्य का कितना महत्वपूर्ण योगदान रहा है, इस संबंध में आइए थोड़ा गहराई से विचार करें। धर्म संस्थापनार्थ संभवामि युगे युगे भगवान शंकर के वरदान से जन्म लेकर आदि शंकराचार्य ने गीता के इस संदेश को चित्रार्थ कर दिया। अपना सर्वस्व त्याग करके माता की अनुमति प्राप्त कर संन्यास ग्रहण करके भगवान शंकराचार्य ने सनातन धर्म के संस्थापन के लिए पैदल अपने भारत की यात्रा को निकल पड़े। यह समय नौवीं सदी का था। बत्तीस वर्ष का छोटा सा जीवन लेकर आए थे आदि शंकराचार्य। अपना सर्वस्व घरेलू सुख त्याग कर मानव मात्र की सेवार्थ में समाज व राष्ट्र के अभ्युदय के लिए सनातन धर्म के अद्वैतवाद सिद्धांत के प्रचार प्रसार, समाज में नैतिक आध्यात्मिक मूल्यों को स्थापित करते हुए धार्मिक परंपरा को एक रूपता के साथ आगे बढ़ाने के महाकार्य में पूरे जीवन समर्पित रहे। आदि शंकराचार्य ने हमारे पूरे देश की तीन तीन बार पैदल यात्रा की और चारों दिशाओं में चार मठ कायम किए। आचार्य परंपरा के शीर्ष कोटि के महापुरुष शंकराचार्य जी ने अपने शिष्यों का वर्गीकरण दस नामों में किया, जिसे दस नामी संन्यासी कहते हैं। चारों मठवार इनका स्वरूप इस प्रकार निर्धारित किया गया था। पहला, उत्तर दिशा में ज्योतिर्मठ ददरिका आश्रम में सन्यासियों के तीन पद गिरी पर्वत सहगर नाम से कायम हैं तथा यहाँ के ब्रह्मचारियों को आनंद नाम दिया गया है। नंबर दो पर दक्षिण दिशा में श्रृंगेरी मठ में सन्यासियों के तीन पदपुरी भारती सरस्वती नाम से कायम किए तथा यहाँ के ब्रह्मचारियों को चैतन्य नाम दिया गया। नंबर तीन, पूर्व दिशा में गोवर्धन मठ जगन्नाथपुरी में सन्यासियों के दो वन तथा अरण्य नाम से कायम किए तथा यहाँ के ब्रह्मचारियों को प्रकाश नाम दिया। नंबर चार, पश्चिमी दिशा में शारदा मठ द्वारिका में सन्यासियों को दो पद तीर्थ तथा आश्रम नाम से कायम किए तथा यहाँ के ब्रह्मचारियों को स्वरूप नाम दिया गया। आगे चलकर उपमठ भी स्थापित हुए। कुल बयालीस मठियाँ स्थापित हुई। इनमें छब्बीस मठियाँ गिरी सन्यासियों की, सोलह परियों की, चार भारतीयों की, चार वन्य सन्यासियों की। चारों मठों के सन्यासियों का दस नामों में उपरोक्त वर्गीकरण करके साधु समाज को एक स्थायी महा अनुशासन में बांध दिया। इन्हीं दस नामी साधुओं में से अटल, आह्वान, महानिवारणी, निरंजी, जूना, आनंद ऐसे नागादिगंबर सन्यासियों के छह अखाड़े तथा चार मठों के आनंद, चैतन्य, प्रकाश तथा स्वरूप नाम के चारों नामधारी ब्रह्मचारियों का अग्नि अखाड़े के नाम से सातवें अखाड़े का निर्माण हुआ।
ये सभी अखाड़े कुंभ पर्वों में जाते हैं। मुगल बादशाह जहांगीर द्वारा अटल व आह्वान अखाड़ों को फिर के नागा गोसाइयान की पदवी दी गई तथा उन्हें चपरास, मोहर सहित छड़ी, छड़ तथा भगवा ध्वज दिया। इन सभी अखाड़ों का अपना अपना ध्वज यानी कि निशान होता है, उसे शाही कहते हैं। इसी को लेकर हरिद्वार, प्रयाग, नासिक, उज्जैन में कुंभ मेलों में जाकर साधु समाज द्वारा वहां की पवित्र नदियों में प्रमुख पर्वों पर शाही स्नान करने की परंपरा जहांगीर बादशाह के समय से प्रारंभ हुई। तब से आज तक कुंभ पर्वों में सर्वप्रथम दस नामी अखाड़े स्नान करते हैं। बाद में वैष्णव अखाड़े, कालांतर में उदासीन व निर्मल अखाड़े भी स्नान में शामिल हुए। स्पष्ट है, ऋषि मुनियों के इस देश में आद्य शंकराचार्य ने साधु समाज की संगठनात्मक व्यवस्था कायम की। चारों मठों के अंतर्गत सन्यासियों व ब्रह्मचारियों को श्रेणीगत किया। इससे आध्यात्मिक गतिविधियां व अविरल स्थायी प्रवाह देश का कायम हुआ। चारों स्थानों पर अलग अलग माह की अवधि में आयोजित होने वाले कुंभ पर्वों में शामिल होकर साधु समाज सनातन धर्म के आचरण व उनके आध्यात्मिक मूल्यों के अनुसार आचरण करते हुए कुंभ मेलों में वास करता है। लोगों व धार्मिक श्रद्धालुओं को धर्म के सिद्धांतों का उपदेश इन कुंभों में देता है। इसके अतिरिक्त चिंतन, प्रवचन, वाद विवाद आदि के माध्यम से साधु समाज स्वयं को व लोक रंजन की भावना से समाज को शिक्षित भी कुंभ पर्व में करता है। लगभग तीन तीन वर्ष के अवधि के अंतर से एक दूसरे के स्थान पर होने वाले देश के चार स्थानों पर यह आध्यात्मिक प्रशिक्षण सत्र साधु समाज का निरंतर चलता रहता है। आदि शंकराचार्य के इस अप्रतिम विशाल धार्मिक, मानवीय, सामाजिक, आध्यात्मिक व शैक्षणिक अलौकिक प्रयास के समक्ष देशवासी सदैव नतमस्तक हैं। अभूतपूर्व संगठनात्मक जीवन धारा देश के आध्यात्मिक व्यक्तित्व को उन्होंने दी, जिसके कारण देश के अक्षुण्ण भावनात्मक एकता के व्यक्तित्व का निर्माण हुआ। इसके लिए यह कृतज्ञ राष्ट्र सदैव भगवान आदि शंकराचार्य का ऋणी रहेगा। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जल्द हाजिर होंगे कुंभ पर्व से जुड़ी अगली वीडियो लेकर। तब तक देखते रहें BN24। नमस्कार।